हेलो फ्रेंड्स, Shudh Tasty Bhojan में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल Pneer Do pyaza. तो चलिए देखते हैं हम उसे कैसे बनाएंगे। उसके लिए हमने सबसे पहले ले लिया है पनीर। पनीर जो है ये, ये घर का बना हुआ है, हमने घर के दूध से इसे बनाया है। और देखिए अब मैं इसे काटती हूँ। तो पनीर को मैं काट लिया है और मैंने इसे काफ़ी बड़े-बड़े साइज़ में काटा है। आप इसे बड़े-बड़े साइज़ में ही काटें क्योंकि हम Pneer Do pyaza बना रहे हैं तो पनीर उसमें काफ़ी सारा चाहिए। और ये क्वांटिटी में लगभग 500 ग्राम पनीर है। और देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है, ये मैंने इसे घर में ही तैयार किया है। Pneer Do pyaza बनाने के लिए कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसके बाद डाल देंगे उसमें थोड़ा सा तेल। तेल को भी गर्म होने देंगे, उसके बाद डाल देंगे हम इसमें प्याज। तो प्याज को मैंने चौकोर साइज़ में काट लिया था और थोड़ा बड़ा बड़ा ही आप इसे काटें। और देखिए इस तरीके से मैं सारा प्याज डाल दूंगी और प्याज को हमें चलाते हुए दो मिनट के लिए भून लेना है। तो प्याज हमारी दो मिनट में ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। तो देखिए जो हमारी प्याज है वो ट्रांसपेरेंट हो गई है। तो अब मैं इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। इसके बाद हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देंगे, तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे हम खड़े मसाले। तो इसमें मैंने जीरा, लौंग और काली मिर्च ली है और उन्हें डाल देंगे। मसालों को चटकने देंगे और उसके बाद डालेंगे हम इसमें तेज़पत्ता। तो मैं यहाँ पे दो तेज़पत्ता ले रही हूँ और उसे मैं डाल रही हूँ। इन सभी मसालों को हम थोड़ी सी देर के लिए भून लेंगे। जब मसाले भून जाएंगे तो हम इसमें डालेंगे प्याज। खड़े मसाले को भून लिया है, उसके बाद डाल देंगे इसमें प्याज। तो दो से तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने मिक्सी से पीस लिया था और मैंने इसमें डाल दिया है। इसे हम चलाते हुए ही भूनेंगे। प्याज को हमें चलाते हुए भूनना है जिससे कि वो बर्तन में नीचे चिपके ना। और इसके बाद हम इसे थोड़ी देर तक इसी तरीके से भूनेंगे। देखिए प्याज का कलर जो है वो चेंज होना शुरू हो गया है। तो अभी हम इसे थोड़ी देर ही और भूनेंगे। देखिए प्याज बिल्कुल भुनकर तैयार हो गई है और अब हमें इसे इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। इसके बाद डाल देंगे हम इसमें टमाटर। जो टमाटर हमने पीस के रखे हुए थे वो हम इसमें डाल देंगे और इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर हमने चार से पाँच टमाटर लिए थे, उन्हें मिक्सी से पीस लिया था। अब टमाटर को
मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए पका लेना है। देखिए टमाटर को पकते पकते दो मिनट हो गए हैं। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो मसालों में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च। तो कश्मीरी लाल मिर्च से जो हमारी सब्ज़ी है उसका कलर बहुत बढ़िया आता है। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच कश्मीरी मिर्च डाल दी है। एक चम्मच डाल दिया यहाँ पे पनीर मसाला और एक चम्मच डाल देंगे हम इसमें गरम मसाला।
और डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा चला लेंगे और चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम मसालों को मिक्स कर लेंगे। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची, तीखी वाली लाल मिर्च है। उसके बाद दो चम्मच डालेंगे हम इसमें धनिया पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए मसालों को हमें ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करना है। तो अब हम यहाँ पे मसालों को भूनने के लिए पानी का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मक्खन। तो हम यहाँ पे घर का मक्खन डाल रहे हैं, जो हम घर की दही से मक्खन निकालते हैं, वो मक्खन मैं यहाँ पे इसमें डाल दूँगी। तो दो चम्मच मैंने मक्खन डाल दिया है और मक्खन को मेल्ट होने देंगे। जब हमारा मक्खन मेल्ट हो जाएगा तो हमारे मसाले जो हैं वो आसानी से भुन जाएँगे। देखिए मक्खन मेल्ट हो गया था और मसाले भी भुन गए थे। इसके बाद हमने डाल दिया इसमें दही। तो एक छोटी कटोरी मैंने दही डाल दी है इसमें और इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही हमारी फटनी नहीं चाहिए तो इसके लिए हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। देखिए हमारी जो ग्रेवी में अच्छी तरह से दही मिल गई है और अब हम इसे
अब इसे हम ढककर पकाएँगे।
तो मैं इसे पाँच से सात मिनट के लिए ढककर छोड़ रही हूँ। तो ग्रेवी हमारी अच्छे से पक जाएगी और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। ग्रेवी को हम खोल लेंगे और देखिए ग्रेवी ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब इस टाइम पर डाल देंगे हम इसमें प्याज और प्याज को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए प्याज को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसके बाद देखिए ग्रेवी ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच मावा और मावा डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पनीर की सब्ज़ी में मावे का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और देखिए इस तरीके से मैंने सारे मावे को मिक्स कर दिया है। मैंने यहाँ पर कहीं भी काजू का पेस्ट यूज़ नहीं किया है, तो मैं यहाँ पर मावे का यूज़ कर रही हूँ। तो ग्रेवी में हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, क्योंकि मावा पड़ने से ना हमारी ग्रेवी थोड़ी सी टाइट हो गई थी। तो हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे पका लेंगे। तो देखिए हमारी ग्रेवी बिल्कुल पक गई है और इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी ग्रेवी कैसी बनी है। तो देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार हुई है। इसका आप टेक्सचर देख सकते हैं, ये बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर में बनकर तैयार हुई है। ग्रेवी हमारी तैयार है। अब इसमें डाल देंगे हम कटा हुआ पनीर। पनीर को डालने के बाद हम इसे हल्के हाथों से चलाएंगे, जिससे कि पनीर हमारा टूटे ना। पनीर को हमें ग्रेवी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए हम पनीर को मिक्स कर लेंगे।
पनीर ग्रेवी में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब पनीर के अंदर ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो लाने के लिए हम इसे थोड़ी देर के लिए ढककर छोड़ेंगे। तो मैं इसे अब ढक दूँगी और मैं पाँच मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ दूँगी और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। इसके बाद देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, ग्रेवी ने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है और जो हमारी सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पे इस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सब्ज़ी को नीचे उतार लेंगे। तो देखिए Pneer Do pyaza बनकर तैयार है। अब हम इसे रेस्टोरेंट लुक देंगे। तो इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा ग्रेट करके पनीर। तो पनीर मैंने डाल दिया है, इसके ऊपर से डाल देंगे हम इसमें धनिया पत्ता और Pneer Do pyaza बनकर तैयार है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।